अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel Good Food Kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ KFC style rice and spice की मज़ेदार किस्म की रेसिपी। तो चलिए आइए इस रेसिपी को झटपट से तैयार करते हैं। क्यूब्स में कटा हुआ बोनलेस चिकन ढाई के जी। इसे अब हम मैरिनेट करेंगे कुछ मसालों के साथ में, जिसमें जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भर। फिर इसमें डालेंगे सुरख मिर्च तकरीबन दो टेबलस्पून भर के। फिर इसमें ऐड कर देंगे हम काली मिर्च एक चम्मच भर के। फिर इसमें ऐड कर देंगे दो छोटे चम्मच जो हैं नमक के। नमक आप अपने मुताबिक भी इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में इसमें जाएगा चटपटा सा Chaat masala एक छोटा चम्मच भर के। फिर इसमें ऐड पाउडर दो बड़े चम्मच अच्छे से भर के, और अच्छी क्वालिटी का आप Chicken powder लीजिएगा ताकि इसका जायका जो है वो ज़बरदस्त किस्म का बने। फिर इसमें ऐड कर देंगे white vinegar तकरीबन पाँच से छः टेबलस्पून आपने ऐड कर देने हैं। इन सारी चीज़ों को इसमें चिकन में ऐड करके आपने अच्छे से चिकन को मैरिनेट कर लेना है इन चीज़ों के साथ में। सारी बोटियों के ऊपर आपने अच्छे से कोटिंग कर लेनी है इन सारी स्पाइसेस की। उसके बाद में हम इस ब्रेडिंग करेंगे मैदे के साथ में। आपने ले लेना है मैदा, पहले मैदा लेंगे तकरीबन डेढ़ किलो के करीब, उसमें ऐड करेंगे Chicken powder एक चम्मच भर के और इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच नमक का छोटा। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे मैदे को इन चीज़ों के साथ में। बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कीजिएगा, ये ना हो कि कहीं कहीं नमक जो है वो अलहदा से रह जाए। उसके बाद में आपने अपने पास में भर के ठंडे पानी का एक बाउल रख लेना है और सबसे पहले आपने चिकन की बोटियों को मैदे के अंदर शामिल करके अच्छे से मैदे की कोटिंग करेंगे इनके ऊपर। बहुत हल्के हाथों के साथ आपने ये कोटिंग करनी है, बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो जो कोटिंग है वो काफ़ी हार्ड सी हो जाएगी। इस तरह से आपने हल्के हाथों के साथ में करके उसके बाद में आपने कोई छाननी सी ले लेनी है ताकि जो आपका अलहदा से मैदा है वो पानी के अंदर ना आ जाए। अब हम इन सारी बोटियों को पानी के अंदर शामिल करेंगे इसकी दूसरी कोटिंग बनाने के लिए। देखिए एक एक बोटी को निकाल के मैंने पानी के अंदर शामिल कर दिया। आप भी इसी तरह से पानी के अंदर इसे शामिल कर दें। पानी जो है वो गर्म ना हो, ठंडा पानी होना चाहिए। फिर इस मैदे को हम दोबारा से ऐड कर देंगे बाकी मैदे के साथ में और थोड़ी देर के बाद में ही इन बोटियों को उठा के दोबारा से इस मैदे के अंदर शामिल कर देंगे। अब बहुत ही हल्के हाथ के साथ में आपने दबा दबा के इन बोटियों के ऊपर ऐसी कोटिंग करनी है कि इसके अच्छे से लेयर्स बन जाएं, जो कि इस चिकन को क्रिस्पी और मज़े का बनाएंगी।
बिल्कुल चिकन विंग्स की तरह में इसकी कोटिंग होती है। देखें, हल्के हाथों से इसे पकड़ के यूँ दबाएंगे। जो मैदा है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए, फिर इसके ऊपर अच्छी सी लेयर्स बनती हैं। आपने भी मैदे की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। देखिए, मैंने इसे अच्छे से कोट कर लिया है। अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। बोटी निकालते हुए आपने इसे झटकना है दो से चार दफ़ा, ताकि जो एक्सेसिव है मैदा वो उतर जाए इसके ऊपर से। और ये देखें, वो अच्छे से इसके ऊपर क्रम्स बन जाएंगे। बोटी को मैदे से निकालते हुए यूँ दो तीन दफ़ा झटकना जो है वो ज़रूरी है, फिर इसके क्रम्स बहुत अच्छे बनते हैं। इसी तरह से आपने कोटिंग कर लेनी है मैदे की सारी बोटियों के ऊपर। ये देखें, इस तरह से आपने सारी बोटियों को आहिस्ता आहिस्ता से कोटिंग करके तैयार कर लेना है। उसके बाद में हम इसे करेंगे फ्राई। ये देखें, ज़बरदस्त किस्म की कोटिंग हुई है इसके ऊपर। फ्राई करने के लिए भी आपने ऑयल जो है वो खुला लेना है। मैंने तकरीबन डेढ़ लीटर के करीब ऑयल लिया है, आप चाहें तो दो लीटर भी ले सकते हैं। जितने अच्छे से चिकन इसके अंदर डिप होगा उतने अच्छे से फ्राई होगा। ऑयल को मैंने अच्छा गर्म कर लिया है। अब मीडियम आंच पर मैं इन्हें पकाऊंगी। वन बाय वन मैं इस तरह से सारी मैं इसके अंदर ऐड करती जाऊंगी जितनी एक टाइम में आ सकती हैं। मैंने इसे फ्राई करने के लिए बड़ा सारा देगचा लिया है ताकि ज़्यादा सारी बोटियां एक टाइम के अंदर इसमें आ सकें। ये तकरीबन तीस से बत्तीस बोटियां मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। जब आपको लगे बोटियां एक साइड से थोड़ी सी पक गई हैं, दो चार मिनट के बाद में आप इस तरह से इन्हें हिला दें ताकि सारी बोटियां जो हैं ऊपर नीचे से अच्छे से फ्राई हो जाएं। देखिए माशाल्लाह से अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब आपने इसे डिश आउट कर लेना है। इसी तरह से आपने बाकी सारे चिकन को भी फ्राई कर लेना है इस घी के अंदर। अब हम चावल तैयार करते हैं। KFC style चावल जो है बिल्कुल अरेबियन स्टाइल में तैयार करेंगे। ये तीन किलो चावल की रेसिपी है। इसके लिए मैंने साढ़े चार लीटर पानी लिया है और आठ चम्मच जो हैं वो मैंने इसमें नमक के शामिल कर दिए। नमक आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। फ़ी लीटर मैंने तकरीबन डेढ़ लीटर पानी लिया है। उसके बाद में इसमें मैंने ये चुकी हुई छः जो है बड़े साइज़ की capcicum है वो मैंने काट ली। आपने इन्हें फ्राई, इनका फ्लेवर अच्छा निकालने के लिए डायरेक्ट इन्हें पानी में ऐड किए। उसके बाद में ये मेरे पास बीस कटी हुई जो है सब्ज़ मिर्चें हैं, ये आपने इस तरह से थोड़ी मोटी काट के ये भी ऐड कर देनी है पानी के अंदर। उसके बाद आप इसमें ऐड करेंगे Chicken powder तीन चम्मच बड़े भर के, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहें तो इसमें जो चिकन क्यूब्स हैं वो भी इसमें शामिल कर सकते हैं पाउडर की जगह।
बहुत अच्छा और मज़ेदार फ्लेवर आता है। उसके बाद में इसमें शामिल करेंगे मक्खन। मक्खन मैंने लिया है 300 ग्राम। मक्खन जो है नमकीन ना हो, अनसॉल्टेड बटर आपने यूज़ करना है इस रेसिपी के अंदर। बटर को इसमें शामिल करेंगे, बहुत बटरी सा फ्लेवर आएगा चावलों का। उसके बाद में मैंने इसमें ऐड कर दिया 300 सौ ml oil. Total तीन किलो चावलों की ये रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ। नमक आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा में कर सकते हैं। अब पानी को अच्छे से बॉयल आने देंगे। चावल मैंने डबल स्टीम के लिए हैं और उन्हें मैंने एक घंटा पहले भिगो दिया था। फिर उनका अच्छे से आपने ड्रेन करके जो चावल हैं वो आपने इस पानी में शामिल कर देने हैं। चावलों को एक दफ़ा सारे को अच्छे से हिलाएंगे और फिर फुल के ऊपर हमने तब तक इन्हें पकाना है जब तक कि इसमें पानी जो है ना होने के बराबर हो जाए, बिल्कुल थोड़ा सा पानी इनमें रह जाए। मगर आपने पहले चावलों को अच्छे से हिलाना ज़रूर है ताकि चावल जो हैं वो आपस में जुड़े ना। इस टाइम पे आप जो है नमक भी चेक कर सकते हैं। मैंने नमक चेक किया है, नमक बिल्कुल परफेक्ट है इसमें। अगर नमक कम लगे तो आप इसमें कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखें, पानी जो है इसमें वो बिल्कुल थोड़ा सा रह चुका हुआ है। इस टाइम के ऊपर इन चावलों को मैं दम लगा दूंगी। तकरीबन 12 से 15 मिनट तक इन चावलों को मैं दम लगाऊंगी। चावल बहुत अच्छे खिले खिले से तैयार होंगे और बहुत ही मज़ेदार बटरी सा फ्लेवर आएगा इनमें। देखें, चावल जो हैं 12 मिनट के बाद में मैंने ढक्कन हटा दिया। बहुत अच्छे से चावल जो है वो रेडी हुए हैं। देखें, एक एक दाना इसका माशाल्लाह से बहुत फूला हुआ, लंबा और नरम तैयार हुआ है। अब इसमें ऐड कर देंगे ज़रदा कलर। थोड़ा सा पानी लेके उसमें मैंने ज़रदा कलर ऐड कर लिया और आपने ये बारीक बारीक सी लाइनें बना देनी है। बहुत ज़्यादा ज़रदा कलर इसमें शामिल नहीं करेंगे हम, बस चावलों में कहीं कहीं पीला रंग देने के लिए कलर जो है वो यूज़ करेंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने लाइनें बना दी। अब इन्हें हल्के हाथों के साथ साइडों से हम जो है चावलों को मिक्स करेंगे। ये वाले चावल जो हैं वो ज़्यादा नरम ना पड़ें। आपने एक ही दफ़ा सारे चावलों को हिला लेना है ताकि चावलों में मोटी गुठलियाँ भी ना बने। उसके बाद में हम Special Sauce जो है वो तैयार करेंगे जो KFC वाले चिकन के ऊपर डाली हुई होती है rice and spice के अंदर। उसके लिए हम लेंगे Ketchup डेढ़ कप, वन थर्ड कप मैंने ले लिया है प्लेन जो Sauce होती है उसका। उसमें ऐड कर देंगे हम काली मिर्च तकरीबन चम्मच। फिर इसमें शामिल करेंगे तीन छोटे चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च के भरके। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो आप कुटी हुई लाल मिर्च दो चम्मच भी कर सकते हैं। फिर इसमें एक छोटा चम्मच जाएगा नमक का। सिरका इसमें ऐड करेंगे तकरीबन दो चम्मच भर के। उसके बाद में हम इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हल्के हाथों के साथ में ताकि हर चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए।
ये ज़बरदस्त किस्म की, मज़ेदार किस्म की सॉस जो है बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब चावल जो हैं हम उनकी असेंबलिंग करेंगे, किस तरह से हमने चावलों के ऊपर चिकन डालना है। चिकन ये देखिए मैंने सारा फ्राई कर लिया था, इन चावलों के ऊपर इस तरह से कर देंगे। बाद में मैं आपको एक प्लेट में भी बाउल बना के दिखाऊंगी जो KFC में हमें मिलता है। बोटियों को इस तरह से फैला दें सारे चावलों के ऊपर। आप किसी भी गेट टुगेदर में बहुत मज़े चावल बना सकती हैं आराम से। जो सॉस मैंने बनाई थी वो मैंने एक बोतल में ऐड कर ली है। अब इस बोतल के साथ में मैं सारे चिकन के ऊपर अच्छे से इस सॉस को फैला दूँगी। बहुत ही मज़ेदार किस्म के क्रिस्पी चिकन पॉप्स के साथ में ये राइस जो हैं अच्छे लगते हैं और राइस का फ्लेवर तो इतना कमाल का आता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसे बनी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए मैंने एक बाउल ले लिया है राइस का, उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ चिकन जो हमने पॉप शॉट्स बनाए थे चिकन के। यूँ पाँच से छः ऐड होते हैं KFC वालों के ऊपर। आप भी इसी तरह से इन्हें ऐड कर दें। बच्चे तो ये बहुत ही शौक़ से खाते हैं, आप उन्हें लंच बॉक्स में भी ये दे सकती हैं। ऊपर मैंने डाल दी है थोड़ी सी सॉस और मज़ेदार जो हैं राइस बिल्कुल रेडी हैं खाने के लिए। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली सारी वीडियोस रिसीव हो सके। अगली रेसिपी तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।